करनाल के लगु सचिवाले के समख्ष ग्रामीन चोंकिदार सभा की और से अपनी मांगों को लेकर धरना दिया जा रहा है जिसके चलते आज यह धरना तीसरे दिन में प्रवेश कर गया ग्रामीन चोंकिदार सभा के प्रधान ने बताया कि सरकार दुआरा उनकी मांगे पूरी नहीं की जा रही इसलिए उनके विरोध में धरना दिया जा रहा है उन्होंने कहा कि शनिवार को पूरे प्रदेश सर पर यहां धरना दिया जाएगा और इसका मुख्याले करनाल में होगा उन्होंने कहा कि अगर सरकार उनकी मांगे पूरी नहीं करती तो विधान सभा चुनाओ में पूरी चोंकिदार यूनियन सरकार का विरोध करेंगे और सरकार की जन विरोधी नीतियों से जन जन को अवगत करवाएंगे इस अवसर पर बड़ी संख्या में ग्रामीन चोंकिदार सभा के महिला और पुरुष चोंकिदार मुझूद रहे द्रामीन सफाई करमचारी मैं जो गिंदर सिंग पिष्टिक परदान द्रामीन सफाई करमचारी को पक्का किया जाए हमारी मांगे है जो उनको लागू किया जाए समान काम समान वेतन लागू करे जो सुप्रीम कोर्ट किया देश है पुक्राएने करनाल में दो दिन का पड़ाव डालने 같은데 हैं। हमारे से बात्चीत कर लेती है, तो हम अपना पड़ाओ उठा देंगे, नहीं तो आगे और की गोश्ण हो सकती है, क्या मांगा आपकी मुख्या है, हमारी मांगे है कि क्रामिनी सफाई क्रम बचारियों को पक्का किया जाई, और जो समान, जो सफाई को जा रहा है, वो सरकार हमें सरपन्च है जो समान देते हैं, सोशन करते हैं. अगर सिर्कार आपकी मांगे नहीं मांदे हुई, दानसवा चुनावा रहे हैं, क्या पैसलर लेंगे आप ? कि कम से कम पचास बोटे काटे और सरकार के पता चलते कि ये सफाई करमचारी हैं और इनके बोट दवारा बनाए जाते हैं अज किसी को क्या पन भी देंगे आप लोग आज हम को क्या पन देंगे तल क्या पन देंगे ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर खिलिक कर बेल आइकन को दबाए